दोस्तों, हम आपको बताएंगे 13 नवंबर को जो Agniveer Army का एग्जाम हुआ है उसका कट ऑफ कितना जाएगा, आपको ए आर ओ वाई बताया जाएगा। ठीक है, लगभग मैंने 15-16 ए आर ओ जिनका एग्जाम हुआ है उनका कट ऑफ बताऊंगा ए आर ओ वाई। अपने अपने ए आर ओ का कट ऑफ देख लीजिए कि कितना कट ऑफ जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो पूरी देखें। अगर आपका 15 जनवरी को आपका एग्जाम है, नीचे कमेंट करके अपने ए आर ओ का नाम बता दो, हमारा 15 जनवरी है। तो अगर आपको 15 जनवरी के एग्जाम के ऊपर वीडियो चाहिए कि 15 जनवरी को कितने क्वेश्चन आपको करके आने चाहिए, उसके ऊपर वीडियो चाहिए, नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको वीडियो बना दूंगा। ठीक है, इस वीडियो में बात करेंगे 13 नवंबर वाला जो कट ऑफ है वो कितना जाएगा। एक वीडियो हमने पहले भी बनाई थी, उसमें सिर्फ हमने ओवरऑल कट ऑफ बताया था, मतलब कि ऊपर ऊपर से बताया था। इस वीडियो में हम आपको ए आर ओ वाई बताएंगे कि इस ए आर ओ का इतना जाएगा। ठीक है, अभी आपको सभी ए आर ओज का बताएंगे जिनका 13 नवंबर को एग्जाम हुआ है। ठीक है, चलो वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, इस वीडियो में रिलेशन सेंटर का कट ऑफ नहीं बताया गया है। अगर आपका रिलेशन का सेंटर है, आप कट ऑफ जानना चाहते हो तो आपको मैं बता दूं, जब भी इस वीडियो पे 1000 लाइक हो जाएंगे, मैं सभी सेंटर का कट ऑफ बताऊंगा सेंटर वाइज। ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में सिर्फ ए आर ओस ही कवर कर पाया हूं। जितनी जल्दी आप वीडियो पे 1000 लाइक करोगे उतनी जल्दी मैं सेंटर की भर्तियों के जो एग्जाम है 13 नवंबर को हुआ है उनके ऊपर कट ऑफ के ऊपर वीडियो बना के दूंगा। चलो वीडियो शुरू करते हैं। आपको पहला ए आर ओ का कट ऑफ बताते हैं। पहला ए आर ओ है जम्मू कश्मीर का A R O Srinagar. A R O Srinagar की बात करें तो मैं आपको बता दूं, ए आर ओ Srinagar, Srinagar का जो कट ऑफ जाएगा वो जाएगा दोस्तों 148 से लेके 160 तक। ठीक है, 160 तक जाएगा। 148 से कम नहीं मार्क्स होने चाहिए और 160 के अंदर अंदर मार्क्स है तो आपका हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं आपका इतना ही कट ऑफ जाएगा, क्योंकि वैकेंसी लगभग नॉर्मल वैकेंसी आपकी होती है और ए आर ओ श्रीनगर का हमेशा कम ही जाता है। अगर आपका मार्क्स इसके अंदर बन रहा है तो आप सेफ हो। ठीक है, आपको मैं बता दूं जब भी आपका रिजल्ट आएगा Army Dost चैनल पे सबसे पहले पीडीएफ बता दी जाएगी, आपको दिखा दी जाएगी, आपको बता दिया जाएगा कि इस ए आर ओ का रिजल्ट आ गया है और पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। तो सभी लड़के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिनका 13 नवंबर को एग्जाम हुआ है, क्योंकि जब भी आपका रिजल्ट आएगा तो आपको पीडीएफ हमारे चैनल पे सबसे पहले दिखा दी जाएगी। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं दोस्तों ए आर ओ नागपुर का। ठीक है, महाराष्ट्र का ए आर ओ नागपुर जिसका एग्जाम 13 नवंबर को हुआ था, इसकी जो 160 से 170 के अंदर जिनके भी मार्क्स हैं, ये जो मैं बता रहा हूँ, ये जीडी का बता रहा हूँ, टेक्निकल क्लर्क ट्रेडमैन का नहीं बता रहा हूँ। उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो बन जाएगी। अगर लड़के चाहते हैं कि ट्रेडमैन टेक्निकल के ऊपर भी बनाए, उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। ये सिर्फ जीडी का है। ए आर ओ श्रीनगर का जो मैंने बताया वो सिर्फ जीडी का है। इस वीडियो में मैं सिर्फ जीडी की बात करूंगा। ठीक है, अग्निवीर जीडी की 160 से लेकर 170 ए आर ओ नागपुर के अंदर अगर आपने एग्जाम दिया हुआ है, वैकेंसी के हिसाब से बता रहा हूं और ए आर ओ का जो पिछला रिकॉर्ड है उसके हिसाब से बता रहा हूं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों एआरओ रांची, एआरओ रांची का जो कट ऑफ जाएगा जीडी का 165 से लेके 170 तक, 170 तक, ठीक है। इसके अंदर अगर आपके मार्क्स हैं जीडी से अगर आप हो तो आपका सिलेक्शन होने के चांस है, ठीक है। आगे बात दोस्तों, आगे बात करें एआरओ पथौड़ा, उत्तराखंड एआरओ पिथौरागढ़ की बात करें तो 155 से लेके 160 तक, ठीक है, 150 से लेके 160 तक अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका आ जाएगा, ठीक है। ये जीडी का है। सभी लड़के, मैं फिर से बोल दूं, सभी लड़के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जब भी आपका रिजल्ट का पीडीएफ आएगा, मेरिट लिस्ट आएगी, वो सबसे पहले Army Dost चैनल पे आपको दिखा दी जाएगी, तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब। राजस्थान की बात करें, एआरओ अलवर की बात करें तो 175 से लेके 180 तक, ठीक है, 175 से 180 के आसपास अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं, जीडी से हो अगर आप, ठीक है, जीडी से भर्ती देखी आपने और एआरओ अलवर है तो आपका हो जाएगा। उसके बाद बात करें आईआरओ दिल्ली की, 170 से 175 के अंदर अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका हो जाएगा, ठीक है, सिलेक्शन। उसके बाद बात करें तो दोस्तों एआरओ पालमपुर की, पालमपुर की बात करें 150 से 160 के अंदर, ठीक है। दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगा आगे बाकी जितने एआरओ रहे हैं। सबसे पहले मैं थोड़ी सी आपको जानकारी देना चाहता हूं, आगे बाकी जो एआरओ हैं उनको मैं अभी बताऊंगा, पहले एक छोटी सी जानकारी दे दूं। अग्निवीर एयरफोर्स की 2023 वाली भर्ती आ चुकी है। अग्निवीर एयरफोर्स में पहले होता है एग्जाम, एग्जाम पास करोगे तभी आपकी सिलेक्शन होगी। एग्जाम पास करने के लिए जो अच्छी बुक है वो है चक्षु बुक। ये 2023 की नई जो भर्ती है उसके तहत बनाई गई बुक है। ये अग्निवीर वायु की ये नई बुक है, ठीक है। इस बुक का नाम है चक्षु बुक। इस बुक की जो खासियत है, इस बुक में आपको पूरा जनरल English, साइंस, मैथ जो पूरा सिलेबस है वो इसी बुक में, एक ही बुक में मिल जाएगा। इस बुक की खासियत ये है, इसमें 100% गारंटी के साथ बताया गया है कि आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट, मतलब इसमें ही कंप्लीट है। और लगभग 2450 प्लस आपको बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे और बेस्ट प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, ठीक है, आप जिससे अच्छी तरह तैयारी कर सकते हो। इस बुक को अगर आप खरीदना चाहते हो, अग्निवीर 2023 की भर्ती देखना चाहते हो एयरफोर्स में, इस बुक को अगर खरीदना चाहते हो आपको हमारे DESCRIPTION में लिंक मिल जाएगा, AMAZON FLIPKART दोनों का, आप दोनों से कहीं से भी मंगवा सकते हो और आपकी लोकल मार्केट से भी मिल जाएगी, ठीक है जी, Hindi English दोनों में मिल जाएगी। आगे बात करते हैं बाकी जो एआरओ से हैं। दोस्तों बात करें उत्तर प्रदेश एआरओ मेरठ की, लगभग 170 से 180 के बीच अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं जीडी के तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। उसके बाद बात करें एआरओ झुंझुनू राजस्थान की, एआरओ झुंझुनू राजस्थान की बात करें तो 170 से 180 के बीच अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं तो आपका भी हो सकता है। आगे बात करते हैं दोस्तों दोस्तों आगे बात करते हैं एआरओ मंगलुरु, ठीक है, इसका 60 से 160 से 170 के बीच अगर आपके मार्क्स है तो आपका हो जाएगा एआरओ मंगलुरु का, ठीक है। आगे बात करते हैं पंजाब एआरओ पटियाला की, लगभग 165 से लेकर 172 के अंदर अगर आपके मार्क्स हैं तो आपके हो जाएंगे जीडी की सिलेक्शन, ठीक है। मैं वैकेंसी और आपकी जो रैली हुई है, पिछले रिजल्ट देखे हैं और जो अभी रिजल्ट आए हैं अग्निवीर, उनके रिजल्ट देख के ही मेरिट बनाया गया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एआरओ मुंबई, ठीक है, एआरओ मुंबई में अगर आप हो तो 170 से लेकर 178 तक अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका जीडी में सिलेक्शन हो सकता है। आगे बात करें तो दोस्तों जेडआरओ जबलपुर, जबलपुर मध्य प्रदेश के जो जबलपुर जेडआरओ जबलपुर में जिन्होंने एग्जाम दिया हुआ है, आपकी वैकेंसी और जो अभी रिजल्ट आए हैं और आपके जो पुराना जो पूरा रिकॉर्ड देखकर 175 से लेकर 180 के बीच अगर आपके मार्क्स बन रहे हैं जीडी के तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। एआरओ Srinagar की बात हो चुकी है। दोस्तों बात करें जेडआरओ जोधपुर पंजाब की, ठीक है, सॉरी Jaipur, ZRO Jaipur, ठीक है, तो एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर से लेके 180 के बीच अगर आपके मार्क्स हैं तो आपका हो जाएगा। उसके बाद बात करें एआरओ बरेली, एआरओ बरेली उत्तर प्रदेश की 175 से 180 के बीच प्लस होने चाहिए मार्क्स तो आपका हो जाएगा। इसके अंदर आपका है तो आपका हो जाएगा। मैं आपको बता दूं ये थे एआरओस जिनका मैंने इस वीडियो में बताया है। अगर आपके एआरओ का नाम नहीं लिया तो नीचे कमेंट कर देना, अगर आपका सेंटर है तो आप नीचे कमेंट कर देना, हजार लाइक कर देना इस वीडियो पे, ठीक है। और आगे बात कर दूं, मैं आपको बता दूं जल्द ही आपको रिजल्ट की भी वीडियो इसी चैनल पे आपको देखने को मिलेगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के शेयर कर देना अच्छे तरीके से, ठीक है। और जल्दी ही आपको रिजल्ट के ऊपर जब कोई भी एआरओ का रिजल्ट आएगा तो इसी चैनल पे आपको सबसे पहले दिखा दिया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।